बारमुला की उड़ी में जो सुभा से इंकाउंटर चल रहा है इस सुब बड़ा अपडिट सामने आ रहा है किस इंकाउंटर में दो मिलिटेंस मारे गए हैं सीवा ग्राउंड का रुप करेंगे हमाने नुमाइन दे इर्शाद हमारे साथ लाइफ जोईन कर चुके हैं बड़ जो है यहां पे सरिच आपरेशन चला और सरिच आपरेशन के चलते जो है आज अलल सुबा जो है यहां पे कांटेक्ट हुआ और देखा जाएं इस वक्त यहां पे पूरी तरह से जो जवान है पांच जैकरेफ और इसके साथ साथ असुजी जो मुकश्मीर पिलीस जा रही है चुक्कि सूत्र के मुताबिस एक आ जाता है दो बिलिटर्ट की जो है हलाकत हो चुके है फिलाल जो है इस वक्त यह इनकाउंटर जो है विजह चल रहा है कितना समय लगेगा यह आने वारे समय के बाद ही पता चलेगा फिलाल पूरी तरह से जो है इस जंगल को जो है स्क्योर्टी फोर्स इस ने अपने ताविल में लिया है और यह बता जाता है यह एक ग्रूप आया है और इंफिल्ट्रेट करके और फिलाल जो है यहां पे इस हातलंगा के इस वक्त यह जो मुटवेड है यह लगाता जा रही है क्योंकि आपको यह भी बता दे चले जो है यह जो इस ने जाता है यह जो है यह जो है पूछगाश की जाती है और आगे जो है चलने के इजाज़त नहीं दी जाते है और देखा जाए इस समय जो है यह इनकाउंटर जो है यह लगातार जारी है क्योंकि अभी थोड़ी दर पहले जो है जो है जुम कश्मीर फिलीस के जाने से जो टिवीट किया गया उसमें एक आ गया एक मिलिटन जो है मारा गया उसके बाद जो है दूसरी खबर यह आई क्य क्योंकि दो मिलिटन्ड को जो है इस वक्त हलाग किया गया और इस वक्त जो है यह इनकाउंटर जो है यह लगातार शुमाल कश्मीर के सरदी वैसलंगा जो है जारी है बिलकुल दो मिलिटेंट्स मारे गए हैं सुबसे ही गुलियों का तबादला जारी था इसक्ट भी क्या गुलियों का तबादला जारी ता, रुक गए है, ठंग गया है इसके बाद इस वक्त रुक रुक के जो है फारिंग हो रही है क्योंकि हमारे जो पुलीस जराई के मताबिक या फोज के जराई के मताबिक उनका एक चना फिलाल जो है और भी यहां पे मिल्टेंटर्स हो सकते हैं फिलाल जो है पूरी तरह से जो है सर्च आपरेशन के साथ-साथ यह जो इ जंगलू में जो है ये मिलेटेंटिक वह इस वक्त जिनकी मौजूद की है और ये जिन पर खिंचेगा या अभी थोड़ी देर के बाद जो है एक्दाम भज़ देर होगा चूंकि ये कहना फिलाल मुश्किल है फिलाल लाइन आफ कंटूर के जो नजदी की इलाके हैं चाहे हम हातलंगा के बात करें यहां से कुछी किलोमेटर के दूरी पे यह इलाका पड़ता है क्योंकि यहां से स्क्रिटी फॉर्स भी यहां पे मौजूद है चाहे हम जकल राइफल के जो जवान है वो अलव नहीं किया जाता है उनकी तरफ से अलो नहीं किया जाता है हमें और यह क चुक्रिया इशाद ग्याउंट से अब्डेट करने के लिए इसके आगे मेडिया परसनल्स को अलो नहीं किया जा रहा है जैसे ही कोई और अप्डेट सामने आएगा इशाद आप तक कर ज़रू पहुंचाएंगे फिलाल दीजिए जाता